हेलो अबरेवन वेलकम बैक टो अंजर वीडियो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि एक कंगी की मदद से आप घर के लिए कैसे डूर मैट, मैट, कालीन बना कर तेयार कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को start करते हैं अगर आपके पास बचा हुआ और उसके बाद हम यहां पर 40 rounds उनके कर लेंगे तो बस ऐसे करके इसको 40 rounds हमें कर लेने है तो यह देखे ऐसे करते हुए हमें पूरा 40 राउंड इसमें लगाते जाना है तो यहाँ पर अच्छे से हम बिल्कुल बराबर से 40 राउंड लगा लेंगे और इसको लगाने के बाद उन को हम कट कर लेंगे तो यहाँ पर उन कट कर लेंगे और इसके बाद इसको इसमें से निकाल देंगे तो यहाँ से हम इसको ऐसे निकाल देंगे और एक साइट से हम कट लगा लेंगे तो यह देखे यहाँ से हम एक साइट से इसमें कट कर लेंगे और इसके बाद अब हम यहां से open कर लेंगे तो यह एक लंबा उन की बन जाएगी तो अब हमें करना क्या है एक corner से हमें इसको उन लपेट कर बान देना है तो ऐसे करके हम एक तरफ से इसको बान देंगे और सेम ऐसे हमें 3 pieces बना लेना है तो यह देखिए यह मैंने 3 pieces बनाए है अब हम इन तीनों को अपस में बान लेंगे इसको बानने के बाद यहां पे इसकी एक हम braid बना लेंगे आप चाहे तो एक साथ इन सारे lines को cover कर सकते हैं लेकिन मैंने अलग-अलग इसलिए किया है ताकि कंगी में बिल्कुल बराबर से ओन आ जाए तो यहां पर ऐसे करते हुए हम इसकी ब्रेट्स बनाएंगे और यह हम पूरा complete कर लेंगे तो यह देखिए ऐसे करते हुए हम पूरा इसको बनाकर ready कर लेंगे इसके बाद ऐसे करते हुए एक कॉर्णर से दूसरे कॉर्णर में हम इसको round करते जाएंगे तो यह देखिए ऐसे करके हम इसको पूरा round कर लेंगे और यहां पर लाकर stop कर देंगे तो सेम ऐसे हमें करना है तो हमें लेना है एक सुई धागा और बस एक कॉर्णर से ऐसे round करते हुए सुई धागे से हमें इसलाई लगाते जाने हैं तो बहुत ही अराम से इसकी स्लाई आपको कर लेनी है और बहुत ही easy method से यह बनकर तयार होगा तो यह देखिए ऐसे करते हुए हम round करते हुए इसको पूरा लगाते जाएंगे तो यह देखिए ऐसे करते हुए हम पूरी इसकी स्लाइ करते जाएंगे और लास्ट में हम इसको यहां से बंद कर देंगे तो यहां पर नॉट लगाकर हम इसको इंट कर देंगे और इसके बाद अब हम इसको कट कर लेंगे तो यहां से हम धागे को कट कर लेंगे और यह हमारा बहुत ही प्यारा सा flower बनकर त्यार हो जाएगा ये देखिए बिल्कुल असानी से ये बनकर दो मिनट में त्यार हो जाएगा तो ऐसे ही आप धेर सारे flowers बनाकर matte, carpet, काली, indoor matte जो बनाना चाहते हैं बचे हुए उन का आप बनाकर ready कर सकते हैं color में बनाना है तो multi color में बना सकते हैं तो इस तरीके से देखिए मैंने दूसरा भी flower यहां पर दूसरे color का बनाकर त्यार किया है तो ऐसे ही हम धेर सारे बना लेंगे तो बहुत सिंपल तरीका है इस flower को बनाने का तो देखिए कितनी आसानी से मैंने इसको बनाकर bread की मदर से तयार कर लिया है तो अगर आपके पास बचे हुए उन है तो आप इस तरीके से इसका यूज कर सकते हैं तो यह था बहुत ही आसान तरीका जिससे कि आप इस ऐसे flower बनाकर वन बाई वन करके अपने लिए कारपेड मैड डूर मैड कुछ भी बनाकर त्यार कर सकते हैं इसको और अट्रेक्टिव बनाने के लिए आप इसमें पर्ल डाल सकते हैं एक ग्लू से या फिर स्विधागे स उसको आप इसको लगा सकते हैं तो यहां पे देखिए ऐसे करके हम इसको लगा लेंगे तो इस तरीके से आप बिल्कुल easy method से आप यह flower बनाकर कई चीजों में लगा सकते हैं तो अब हम यहां पर दूसरे तरीके से इसको बना कर त्यार करेंगे तो वो भी बिल्कुल आसान तरीका है इन फ्लावर्स को बनाने का तो सबसे पहले हमें करना क्या है यहां पर लेना है हमें फिर से कंगी और इसमें फिर से हमें सेम नॉट लगा कर ऐसे से इसको राउंड कर लेना है तो ये भी बिल्कुल आसान सा तरीका है इस प्लावर को बनाने का तो यहाँ पर जिब जादर राउंड हम लगा लेंगे उसके बाद हम इसको कट कर लेंगे कट करने के बाद वैसे हम सेम इसको इसे निकाल देंगे निकालने के बाद कट लगा लेंगे कट लगाने के बाद हम जैसे उपर की और नॉट हमने लगाई है वैसे हम नॉट लगा लेंगे तो यहां पर देखिए नॉट लगा लेंगे उपर की और तो कोई भी उन लेके हम इसमें उपर से नॉट लगा कर इसको टाइट कर देंगे कि दो तीन नॉट अच्छे से हम टाइट यहां पर लगा कर इसको फिक्स कर देंगे और यह देखे तो इस उन को अब हम हटाएंगे नहीं इसी उन को फिर से हम नॉट लेंगे ऐसे राउंड करते हुए थोड़ा दूरी पर हम इसको खीच देंगे तो यह इस तरीके का षेप बन जाएगा तो यह देखे यहां से इतनी दूरी पर एक इंच की दूरी पर रखेंगे दो नॉट यहां पर लगाएंगे जिससे की अच्छी से टाइट हो जाएए तो यह देखे है सेम ऐसे ही करते होगे हमें पूरा इसको कर जानाये तो यह देखे 알house थोड़ी और गैपिंग लेंगे और फिर से हम इसको इसमें हoft लगा देंगे कि ऐसे हमें थीसरा भी कर लेना है कि आई ओर ऐसे उसको करके खेच लेना है तो यह देखे ऐसे तीन हो गया तो से मैंसे हमें पूरी डोरी इसकी मतनी नहीं है तो बस जब आपका यह पूरा कम्प्लीट हो जाए तो उनको आप कर ले उसके बाद हमें सुई धागा लेना है फिर से और यहां पर सेम वहसा ही प्रोसेस से हमें इसको राउंड करते हुए स्टीचिंग लगाते जाना है तो देखिए ऐसे करते हुए हम पूरा इसको राउंड करते हुए स्टीचिंग लगाते जाएंगे और ऐसे करते हुए हम पूरा इसको स्टीच करते जाएंगे तो ऐसे करते हुए पूरा राउंड इसको स्टीचिंग लगाते जाएंगे तो यह देखिए यह अच्छे से टाइट हो गई है ऐसे अब हम और इसको राउंड करेंगे और इसको पूरा इंड कर लेंगे यह देखिए ऐसे करते हुए हम पूरा इसको णॉट लगाते जाएंगे और इसमें जहां जहां पर joint है वहां वहां पर हम बस इसको stitch करते जाएंगे और इसको घुमाते जाएंगे और इंट करतेंगे इंट करने के बाद ये कुछ इस तरीके की design का flower बन कर त्यार होगा आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा ये flower बन कर ready हो गया है आप इसमें चाहे तो pearl add कर सकते हैं तो ये देखे कितना प्यारा ये flower बन कर ready हो गया बिना किसी बुनाई के बिना किसी कुरैशिय के तो इस तरीके से आप दो तरीके के method से flower बना कर तयार कर सकते हैं और जैसा कि मैंने दिखाया कि मैट डोर मैट बहुत सारी चीज़े इससे आप बना कर त्यार कर सकते हैं तो यहां पर सब में आप flowers में pearl add कर सकते स्टोंस पर कर सकते या तो फिर इसको आप सेंपल भी रहने दे सकते हैं कई color कर बना कर आप इसको कपड़े पर attach कर सकते हैं या तो फिर आप मैट बनाना चाहते हैं तो आप प्लेन डोर मैट बना ले उसके उपर इसको attach कर दे तो बस इतना सा आपको काम करना है और यह आपका प्यारा सा डोर मैट बना कर त्यार हो जाएगा तो देखें इस तरीके से मल्टी कलर में अगर आपके पास उन है थोड़े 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 उन बचे हुए है अगर तो आप इस तरीके से मैट, डोर मैट, थाल पोश कुछ भी बना कर आप त्यार कर सकते हैं तो शॉल वगेर अगर ठंड में आपको बनानी है तो वो भी आप बना सकते हैं मेरा प्रिवियस वीडियो में मैंने वो भी बताया है तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी थैंक्स पॉर वचिंग बबाए